ललित जी, ये बताइए कि एक पार्टी से आप छः बार विधायक रहे हैं, क्या माना जाए, आपकी इच्छा थी दिल्ली जाने की या फिर पार्टी ने यह तय किया?
देखिए, ये तो पार्टी और पार्टी के नेता ने तय किए और हमको जो पार्टी का हुक्म और निर्देश हुआ है उसी का हम पालन कर रहे हैं।
क्या चल रहा है जब आप अब तो लगभग लगभग तैयारी भी आप कर दिए हैं, चुनाव प्रचार में भी चल रहे हैं, क्या देख रहे हैं और कैसे चुनौती देंगे? क्योंकि बीजेपी 400 पार का नारा दे रहा है, तो आप चुनौती कैसे देंगे?
देखिए, हमारे सामने जो उम्मीदवार है ना, वो उम्मीदवार एक बार बेनीपुर से विधायक हुए थे, दोबारा फिर उनको मौका नहीं मिला। तीस हजार से वहाँ के जनता मालिक ने उनको हराया, क्योंकि उनका कार्य जो है अच्छा नहीं है, अपने जनता मालिक के प्रति जवाबदेही नहीं है, क्षेत्र के प्रति जवाबदेही नहीं है। तो ऐसे लोग तो एक बार जीत सकते हैं और फिर लोकसभा के अभी उम्मीदवार भी हो रहे हैं, सांसद भी रहे हैं, सांसद हैं अभी वर्तमान में। तो दरभंगा की जनता आम आम जानती है कि ये आदमी यानी एक तरह से समझिए तो मूर्ति है, कोई कार्य न विकास का किया, न सड़क से सदन तक कोई मामला उठाया दरभंगा के सर्वांगीण विकास के लिए। एक मामला उठाया जो एम्स को कैसे रोका जाए, इसके अलावा एम्स को कैसे रोका जाए, इसके अलावा तो कोई कार्य इनका दिखाई नहीं दे रहा है धरातल पर। हम लोग कहीं कहीं सड़क पास करवाए हैं, उसमें एक शब्द पीएमजीएसवाई लिखा हुआ है, तो वो पीएमजीएसवाई में जाके कहीं कहीं अपना न डीपीआर कब बना, सर्वे कब बना, एस्टिमेट सैंक्शन कब हुआ, कब हम लोग कितने बार जब पटना में बैठ के हम लोग विभाग को, चूंकि बिहार सरकार से पास होता है, उसमें दिल्ली का <laughs> कोई रोल रहता नहीं है, लेकिन पीएमजीएसवाई का निधि रहता है, तो बस उसी में एक रोड में चार जगह बोर्ड, एक रोड का एक न बोर्ड लगाओगे यार, तो उसमें है कि स्थानीय विधायक और सांसद दोनों की सहभागिता से होगी। तो उसी में कहीं कहीं जाके अपना, तो हम लोग के तो तुमको डीपीआर पता है, न एस्टिमेट पता है, न सर्वे कब हुआ, कुछ जानकारी नहीं है, जाके पीएमजीएसवाई लिखा हुआ है तो उसमें जाके तुम केवल शिलान्यास करते हो। तो ऐसा कोई कार्य नहीं हुआ। इसीलिए हमको उम्मीद है कि दरभंगा की जनता जिस तरह से बेनीपुर में तीस हज़ार से एक बार चुनाव लड़ा और दूसरे बार तीस हजार से वहाँ के मतदाता मालिक ने उनको हराया, इस पर हमको लगता है तीन लाख से दरभंगा संसदीय लोकसभा क्षेत्र के मतदाता मालिक उनको हराने का काम करेंगे, क्योंकि कोई काम नहीं किया।
लेकिन आप वर्तमान सांसद की बात बोल रहे हैं, लड़ाई आपको लगता है कि यहाँ के सांसद से है या फिर लड़ाई आपको कमल के फूल से है और जो राह है वो काफ़ी कांटों भरा है, किससे लड़ाई आप?
हमारे लिए कोई कांटे भरे राह नहीं है, क्योंकि आप, आपने ही बताया कि हम 30 साल से जनता का सेवा करते हैं और एक ही पार्टी से, एक ही सिंबल से और एक ही विधानसभा से, न हम सिंबल बदला, न पार्टी बदला और न हम विधानसभा क्षेत्र बदला। हम एक विधानसभा क्षेत्र से हैं, हमको अपने काम पर विश्वास है, हमको जनता मालिक पर विश्वास है, हम सेवा में रहते हैं, तत्पर रहते हैं। हम इसी तरह से जब भी दरभंगा में रहते हैं और हम 20 दिन दरभंगा में ही रहते हैं, हम सांसद बनते भी हैं तो हम 20 दिन दरभंगा में ही रहने का काम करेंगे और यहाँ का विकास का काम करेंगे, दरभंगा का सर्वांगीण विकास करेंगे। देश के मानचित्र पर तो दरभंगा है ही और इसमें हम चार चांद लगाने के दरभंगा का काम करेंगे, आपसी भाईचारा कायम करा, करने का काम करेंगे। तो हमारे सामने हम जो उम्मीदवार है उसको देखते हैं, हमारे सामने वो उम्मीदवार सुबह क्या 10 बजे जाते जाते उसका हालत खराब हो जाएगा।
विधानसभा क्षेत्र से निकल के लोकसभा क्षेत्र में आप घूम रहे हैं तो लोगों का रिस्पांस क्या मिल रहा है?
जन सैलाब उमड़ा हुआ है, जहां भी हम तो देखिए शहर में प्रथम पाली में शहर में घूमते हैं और हम घर घर जा रहे हैं, तो लोगों को ये भी आशा जगा है कि ये आदमी भाई हम लोगों से घर घर जनसंपर्क कर रहे हैं। दूसरा लोग जो प्रत्याशी है वो कभी आया भी नहीं, सांसद का वोट भी ले लिया, सांसद बनने के बावजूद भी नहीं आया। अब मेरा तो संकल्प रहता है, हम तो अभी भी विश्वास दिलाए हैं, हम कितना बार आपके मोहल्ला में, टोले में, आपके घर पर आएंगे आपको याद नहीं रहेगा। मेरे विधानसभा क्षेत्र में आप जानकारी ले लीजिए, अपने विधानसभा क्षेत्र में हम कितना बार गए हैं कोई ये नहीं कह सकते हैं जो कि एक बार आए कि दो बार आए, हम अनेक बार आए, लोगों की गिनती नहीं रहती है। इसीलिए हम सुख दुख में जनता मालिक के, मतदाता मालिक के दुख सुख में हम साथ देते हैं, उनका दुख अपना दुख समझते हैं और उनके मान सम्मान से हम कोई समझौता नहीं करते हैं। इसीलिए हमको मनीगाछी हो या दरभंगा की ग्रामीण जनता ने आज 30 साल से हमको मौका दिया। आप ये समझ लीजिए कि बहुत कम लोग बिहार में होंगे या देश में भी कम लोग होंगे कि एक ही पार्टी से। आप जानते हैं कि नीतीश कुमार जी का एनडीए का क्या लहर था, एक से एक लहर को देखे हैं और एक से एक लहर में जो हमारे दूसरे लोग रहते हैं वो पटकनियां खाते हैं, वो हारते हैं।
आखिरी सवाल कि चूंकि महागठबंधन ने आप चूंकि तय कर दिया है और सीमांचल से निकल के मिथिलांचल में AIMIM आ रही है, तो लगता नहीं कि जो MY समीकरण आपका काफ़ी ताकतवर था, हालांकि अब ए टू जेड की बात हो रही है लेकिन MY समीकरण काफ़ी मजबूत है आप लोगों का, तो वैसे स्थिति में जो है मुस्लिम वोट कहीं ना कहीं इधर उधर हो सकते हैं ओवैसी के नाम पर, ऐसा कुछ दिख रहा है?
देखिए, हम लोग सही आपने कहा कि हम लोगों की पार्टी ए टू जेड की पार्टी है और ए टू जेड पार्टी में हम लोगों को सारे समुदाय का जन समर्थन, अपार जन समर्थन मिल रहा है। हमको नहीं लग रहा है कि यहाँ की दरभंगा की जनता कोई इधर जो भोटकटुआ पार्टी कोई आएगा उसको हमको नहीं लग रहा है। सीधे भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल में टक्कर है, कोई बीच में हमको नहीं लग रहा है। वोट को आजकल लोग बड़ा कीमती होता है और हमको नहीं लग रहा है कि वोट का अपना कीमत लोग वोट की कीमत को ख़राब करेंगे। हमको लग रहा है जहां भी लोग देंगे दो धारा में वोट होगा, एक भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनको देगा और दूसरा हम राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन के उम्मीदवार हैं, दो ही धारा में वोट जाएगा। तीसरे धारे को हमको लगता है टूथपिक कहते हैं, सिक्की करने के लिए भी नहीं मिलेगा।
तो क्या लगता है, मतलब ये माने कि ललित यादव की लड़ाई गोपाल जी ठाकुर से या फिर मोदी जी की लड़ाई जो है लालू जी से है?
यहाँ के नकारा आक्रामक, यानी उसको क्या कहते हैं, कोई काम का आदमी नहीं सांसद बना हुआ है, तो दरभंगा की जनता यहाँ के सांसद के खिलाफ है और जन सैलाब उमड़ा हुआ है। यानी उसको जो उम्मीदवार है उनको होश हवास, चुनाव क्या नॉमिनेशन होने दीजिए, तब तक जाते जाते होश हवास उड़ जाएगा और उसको धरातल का जानकारी मिल जाएगा। अभी धरातल की जानकारी उसको नहीं मिली है क्योंकि जनता के बीच जाते नहीं हैं। जनता के बीच जाएंगे तो धरातल की उनको जानकारी हो जाएगी और वो खुद स्वीकार कर लेगा कि इस बार दरभंगा की जनता हमको मौका देने वाली नहीं है।